हे एवरीवन, आज मैं बनाने वाली हूँ Suji ka halwa. तो ये मैंने घी और बादाम ले लिया है, कसा हुआ नारियल ले लिया है, काजू ले लिया है, मखाना लिया है और थोड़ा सा अखरोट। ये पिसी चीनी है, रवा और घी। मैंने क्वांटिटी थोड़ी कम ली है, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। बस इतना ध्यान रखिए, जितना रवा उतना ही घी और उतनी ही चीनी लगेगी, तभी आपका हलवा सबसे बेस्ट बनेगा। तो कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है और घी डाल दिया। घी अब सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं तो घी थोड़ा जमना स्टार्ट हो गया है, इसलिए आसानी से नहीं निकल पाया। तो मैंने घी को डाल दिया है और घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। घी अच्छे से मेल्ट हो गया है और गर्म हो गया है तो सूजी को मैं इसी में डाल देती हूँ। और घी जब अच्छे से गर्म हो जाए तभी आप सूजी को डालें और तब क्या होता है, सूजी अच्छे से फूल जाती है। मैंने एक साइड पानी चढ़ा दिया है, मैं हलवे में गर्म पानी डालूँगी जिससे हलवा बहुत अच्छा बनता है। सूजी को चलाते हुए भून लेंगे, जब डार्क गोल्डन हो जाएगी तब मैं इसमें पानी डालूँगी। सूजी को भूनना बहुत ज़रूरी है, तो अच्छा सा खुशबू आती है और खाने में स्वाद आता है। तो सूजी अच्छे से भुन गई है, अब मैं सारे ड्राई फ्रूट इसी में डाल दूँगी और साथ में ही ड्राई फ्रूट को भी भून लूँगी। सूजी बहुत गर्म है तो अच्छे से ड्राई फ्रूट भुन जाएंगे। मुझे थोड़े से भुने हुए अच्छे लगते हैं, आपको ऐसे नहीं पसंद है तो आप बाद में डाल सकते हैं। साथ में ही मैं भूरा डाल दूँगी, यानी कि पिसी, और इसको भी मैं अच्छे से चला लूँगी। चलाने के बाद देखिए ड्राई फ्रूट अच्छे से भुन गए हैं। अब मैं जो मैंने पानी गर्म करके रखा था वो मैं डालूँगी। आप भी हलवे में गर्म पानी ही डालें, जिससे बहुत जल्दी बन जाता है और जो ये फूल जाता है तुरंत के तुरंत, तो इससे हलवा बहुत अच्छा बनता है। और इसको चला लेंगे। चलाते वक्त थोड़ा ध्यान रखें, ये छींटे फेंकता है तो थोड़ा बच के रहें। और इसको चलाकर थोड़ी देर छोड़ दें, कढ़ाई में ही थोड़ी देर छोड़ देंगे। हलवा बनकर रेडी हो गया। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ बाउल में और थोड़ा सा ठंडा होने देती हूँ। बहुत गरम गरम चीज़ें नहीं खानी चाहिए। अभी देखिए बहुत भाप आ रही है, थोड़ी सी भाप कम, तब मैं इसको सर्व करूँगी और हलवा बनके रेडी है। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.